हेलो फ्रेंड्स तो बैसिक मेट्स का अपका तीसरा लेक्चर स्टार्ट हो चुका है उसमें आपन जो है वो पढ़ेंगे आवकलन ये सबसे इंपोर्टेंट चीज पूरी फिजिक्स में और पूरे मेट्स में आपको काम आएगी तो सबसे पहले आप इसमें देख लो कि जो है वो क्या होता है tysi escaped di綫रna α Ichyko कोई चीज कितनी फास्ट हो रही यह अरतात परिवर्दन की दर को अपन बोलते है आओकेलन ठाख जैसे ओस अबम्हेरतन की दर तो आपन मों फकर फेंगे लेकिन जो तक्षमिम अवता है उसे ही जैसे किaring इम बोलते जैसे कि D्यैकस अ comfortable मैं एक लिए लेख सिरूखे स्वस्ताइं को अस परिवतन की होते हैं यह वा यह इक बड़ा अंत्राल होना अवाश्यक्त है, एक से सिर्थ टियर request या एक सी 4 सी हैं तक दो से पांच सेकेंड तक टीन से अाठ से था उना जङए तो इसके लिए होता दो बिंदू होना जरूरी होते है, जैसे कि अपने यहां से स्टार्ट करते हैं, यहां पर पहुंचते हैं, पांच घंटे लग रहे हैं, 200 किल मिटर की दूरी है, तो इसमें स्पीड कितने लगी, तो स्पीड क्या होता है, चेंज इन डिस्टंस अपनमें चेंज इन टाइम, पांच घंटे लग गए अपने पांच आ गया उपर कितने डिस्टंस है वह 200 है तो यह आ गया इसका सॉल किया तो अपने 40 क्म पर हो यह इसकी औसत चाल आई क्या आई ऑसत चाल ठीक है दूसरा होता है ताक्षनिक चाल वह बात पड़ेंगे तो उसका नया स्टाट टॉपी कर इसको कैसे करते है यह है होता है आक बदेखें चाल करते है यह सबसे पहले ऐपन थे की आपने तो अपने y का और कर दिया x के साफ एक्ष तो अपने इसको solve करेंगे d और जो यह value है y की वो पूर रखेंगे x की power n अपने dx इसमें क्या होता है यहाँ पर n कुछ भी हो सकता है एक दो तीन चार कुछ भी हो सकता है इसे तो अपने इसको solve करते हैं तरीका क्या है पहले इसको step से चलना पड़ेगा पहला step जो है वो बताता है कि घात सामने गुणा में आएगी एक by n है तो n आजाएगा आगे इस था पिले तो यह जो होती है वो आगे जाए तो n आगेका तोр तो 2 ट की पावर 2 है तो 2 राख में में तो आगया आगया लेकिन अब जो x अ उसकी पावर आफस एंथी न तो वह माइन से माइनस मतलो लेकिन वह समझ तरीक कैसा कि इसको सुलड करते है ठीक है अब जी ते दुसरे स्टेप में कुछ उससे आपको याद करनी पड़ेगी वो देखो यह सह है एक नियat value होती है जैसे की जो fixed value होती इसको नियat value बोलते है जैसे एक दो या फिर पाई माल लो या फिर ए आपने फिर याद कहा था एक यह एक value 2.7-8 वेस जो भी value fix होती है उनको constant बोते है ठीक है इसको छोड़ा आप नेक्स्ट अपन जो है वो पढ़ेंगे वह इंपोर्टेंट है उसमें अपन देखो देखेंगे इसको फिक्स लगा लेते हैं अभी ही को की क्या होता है ये को मैंने पहले किण्व आपण स्कीपर माइन बन गया ठीक है माइनस N में से एक गठाया तो माइनस 1 बन गया ठीक है next जालो एक example से देखते है अपन इसमों देखो माइनस का 3 दो निचे x की पाबर माइनस चार ठीक है concept third concept में देखो एक्स अंडरूट में है तो अपन अंडरूट को क्या बोलता है अंडरूट को अपन बोल सकते है एक्स की पावर वन बाई टू अंडरूट का मतल़ भी तो होता है ना वन बाई टू पावर तो वेस है ठीक है अभी देखो इसमें क्या होता है जो एक्स है उसको अंडरूट ल देख सकते हैं, इसमें है x की power 2, जिब से को solve करेंगे तो power आ गई आ गई, ना गई 3 2, x की power 3 2 minus 1 बन गया, यह 3 2 उसको solve करेंगे, तो आप आ जाये यह ठीक है, concept 4 है, उसमें होता है, d x की power 1, ठीक है, x की power 1, अब ये भी वैसा equation हो गया, opy jet इसमें क्या होता है एक्साफ साफ क्लंग करेंग तो जो वन है वो आगया जाएगा और एक्स की पावर वन में से वन गया जी जिटाए मैं परेया इंपोर एक और होती है इसमें जिसके साफिक्स करते है वह अगर उपर वाले के सेम रहा तो अंसर आएगा वन यह यह पर एक्स है तो जो एक्स होता है वह यहां पर दिखा नहीं की वाई के साफ एक्स का आउकलन वन हो गया तो यह वन का दस ठीक है कंसेप्ट वह इंपोर्टेंट इसमें क्या लिखते रखाया कि डी का डी और नियत वेल्यू है उसका आउकलन एक्स के साथ किया तो जीरुआ गया मतलब आपको याद रखने की मतलब नियत का आउकलन चुन्नी होता है यह आपको याद रखना है जिसे दी one अपउन टीक मतलब एक का करना है डी एक्स के साफ एक एक नियत वेल्यू होती है इसकली इसका आउकलन भीक्स साफ याग जिनाएग जीरु ठीक है नेक्स अपन बात करेंगे एक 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 एकग् और यह मैंने आपको बताया था कि constant का आउकलन हमें से 0 होता है तो 21 पार 5 10 15 20 कुछ भी हो सका आउकलन क्या हो जाएगा जीरो ठीक है वैसे हैं अभी आपन देखते हैं सम इंपोर्टेंट फॉर्मूला फोर आउकलन के लिए कुछ इंपोर्टेंट फॉर्मूला आपको याद क सबस्क्राइब करने दाउट वहां करते हैं न हो सेंसर न उंसले यह उसका उलन यहां यहाँ शाण डेंगा शेंस जाण रखना पहलें पहलेंन बॉस्क्त इंपोर्टेंट इन इंट में यह आएगा पर यह आज तक मैंने कभी देखा नहीं पुर्लिण पढ़ लिया मैंने लोग x का औलड ऐथो योग ऐस टो डेखों २ूग इपावर एकस का आउपलोण फालड ऐस धाइगा वो जाएगा ट्रहें। मढ़ी स एक पाउर एक्स का अब इक्सी होगा डिक यह अब All a ch एकिक याद रहा आपको जैसे उपर वाला याद रहा कि लोग एक्स का अब निक्सरoka में एक्सदाइगे कि अपन बीक्सर पर टाइकन एक्सडे हो तो यह a का value कुछ भी हो सकता है 1 2 3 4 मतलब 1 की पावर x 2 की पावर x 3 की पावर x कुछ भी हो तो उसका अगर आगर आपने dx के साफेक्ष करें तो वह है ax log a यह important यह नीट में नहीं नहीं आएगा लिए आपने जो साइन और को से आपको याद रखना है इसको छोड़ पहता है next अपन जो पढ़ेगा वह सब्सट्रेक्षण रूल वह कौन सा रूल सब्सट्रेक्षण रूल तेक है रूल नमर परस्ट अडिशनल रूल अडिशनल रूल इसमें देखो तो प्लस वाली में क्या होता है पेले वाले का पेले अउकलन हो जाएगा प्लस दूसरे वाले का बाद में उकलन हो जाएगा वतलब दी यू अपॉन डी एक्स पेले कर दो प्लस डी वी अपॉन डी एक्स बाद में कर दो जिसे एक्जामपल है अपने को करना है एक्स स्क्वा गए आगे और बहुत में से एक घट जाएगा तो देखों फोल्ट स्कॉरी की पावर में जो 2 है वो आ गया आगया एक स्की पावर 2 है माइनस वन किया तो दो में से ए गया एक बच गया तो X की पावर एक तो 2X की पावर एक को लिखने की जुरूरत नहीं है ठीक है ठीक है प्लस X का उखलन X साफिक्ष मैं आपको बताय था सेम का उखलन से सेम के साफिष करते है तो एक आता है तो DX ऐपून DX बन गया 1 तो 2X पलस बन गया ठीक है नेक्स्ट अपने को सब्स्ट्रेक्शन रूल नहीं है इसनज्समे क्या होता है वहरे याई लगा देना है पेले। माइश साथ क्रड़न करतोछ लिए एक्जम्पल के लिए देख सकते हैं इस людей क्या है एकावर 5 प्लस एक सी की पावर 6 यह प्लस साइन एक सकते है एक बटा को से तो साइन का लिग दिया एक बटा को से को से कड़ गया यह पूरा कड गया यहाँ यह रखना यह पर बना था इन दोनों को काटा तब यहां पर बन गया 1 ठीक है नेक्स्ट अपन देखा कि जो X की पावर 5 है उसका अवकलन डीके इसके साफ़ेश करो तो 5 आ गया आगे 5 में से गया 4 तो 5 X की पावर 4 तो यह बन गया 5 X की पावर 4 ठीक है प्लस दूसरा है यह 6 आ गया आगे तो 6 X की 5 बटा 6 6 से 6 कट गया उपर आ गया 5 तो 6 X की पावर 5 बटा 6 यह कट गया यहां पर वन गया 5 नेक्स्ट आपर एक और बच रहा है यह एक है इसका भी आउकलन करना है अपने को डीक से साफ़ेश लेकिन आपका पता है जो एक है वो नियत राशी है तो डीक्स के साफ़ेश नियत राशी का खिलन जीरो होता है तो यहां पर प्लस में येलो प्लस में 0 भी था ठीक है वो यह आपर लिखानी में नेक्स्ट थर्ड रूल आता है वह आता है multiply rule यह फिंपर्टन रूल है यांपर भी आपको सिखने की जुरूत है इसमें क्या होता है इसमें होता है सबसे वाली है उसका कर दो आउकलन ठीक है पहले वाले को वेसे के वेसे हैं दूसरी वाले का आउकलन फिर आजाएगा प्लस देखो इंटू में भी प्लस होता है याद रखना इंटू में भी प्लस होता है दूसरी बार व को निकालेंगे अपने बाहर और यू का आउकलन कर देंग एक्स का आउकलन करो मैंने आपको याद करवाया था साइन एक्स का उकलन कर तो फिर प्लस कर तो अपकी बार रख दो और सोल गयाा next एक फोर्थ रूल है है वह आता है डिवाइन लेग्स औरहा तो यह नेक्स है वह आता है डिवाइड हुआ टिके डिवाइड डूल में आपको फिर से सिखनेald begins में गडेचार घग गडा को आपके बार जो नीचे है उसको ले लो बाहर यह याद करने के चीज़े आपको इंटु में तो पहले वाले चीज़ बाहर आती थी यहां पर देखो क्या होता है नीचे वाले चीज़ आ गई बाहर उपर वाले का आउकलन कर दिया लेगिन अपकी बार डिवाइड इसलिए यह हार वाले का अखस्ट कर दिया अपन में हराले का स्कुर्ट मैं दिखाथ हो सा था आउकलन करें डीक्स के साफ़ें दो क्या से करते हैं सबसे फ़ेले हर वाले को लेलो बाहर अंच वाले का कर दो आउकलन कर दो अपन में हर वाले का स्क्वार कर दो